Hello friends, welcome back to my channel आज मैं आप लोगों के साथ एक electric chopper की unboxing और उसका review शेर करने वाली हूँ इसे मैंने order किया है brand Homepuff का और purchase किया है इसे मैंने crate से आप इसे Amazon और Flipkart से भी purchase कर सकते हैं लिंक मैंने description box में डाल दिया है वीडियो को पूरा देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करतें तो चलिए बिना देड किये वे हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो ये है Homepuff का electric chopper इसकी warranty आपको 180 days की मिल जाएगी rechargeable battery है और blade काफी sharp है बाउल की capacity 200 ml है waterproof है और easy to clean है तो इसे हम निकाल लेते हैं इसके अंदर आपको एक instruction paper मिलेगा जिसमें आपको details में बताया गया है कि product को कैसे use करना है और साथ में है ये chopper और ये charging cable जिसे आप किसी भी adapter में लगा कर इसे charge कर सकते हैं अब हम chopper को check कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं chopper का blade काफी sharp है और एक छोटा सा बाउल है इसकी capacity 200 ml है और ये इसका motor है और ये button है इसे press करने से ही ये start होता है और ये है charging point जहाँ पर आपको charge करने के लिए ये wire को डालना पड़ेगा इस तरह से अब ये chopper already charge है तो इसमें हम कुछ vegetables को डाल कर इसे चेक करते हैं कि ये कैसे chopper होता है तो इसमें मैं डाल रही है थोड़े से garlic और इसे बंद करके इसे हम chopper करेंगे तो काफी जल्दी यानि 10 से 15 सेकेंड में ये सारे garlic एक तब बारिक chopper हो चुके हैं और इसे use करना भी बहुत ही easy है अब इसे हम निकाल लेते हैं और इसमें डालेंगे हम प्याज प्याज को भी चेक कर लेते हैं कि ये कैसे cut करता है तो प्याज भी 10 से 15 सेकेंड में एक तम बारिक chopper हो चुका है इसे निकाल के चेक करते हैं तो आप देख सकते हैं प्याज और लेसुन दोनों ही 10 से 15 सेकेंड के अंदर एक तम बारी कट चुके हैं इसी तरीके से आप इसमें टमाटर, कैप्शिकम, गाजर या ड्राइफूट सभी को chop कर सकते हैं तो overall product काफी अच्छा है उन लोगों के लिए जिने small quantity में vegetables को chop करना होता है साथ ही जिने hand में problem है और जिने manual chopper को use करने में problems होती है बट मुझे इस chopper में केवल यही problem लगा कि इसमें आप एक साथ थोड़े ही quantity में जैसे केवल एक ही प्याज को chop कर सकते हैं अगर आपको 2 प्याज chop करने है तो आपको इसे दुबारा use करना होगा तो यह आपके उपर है कि आपको electric chopper पसंद है या फिर manual chopper तो अगर आपको यह product अच्छा लगा तो आप इसे order कर सकते हैं Amazon, Flipkart या फिर home pub के website से जिसमें इसका price 14.99 है बट offer में यह आपको 7.99 में मिल रहा है आप इसे cred app से भी purchase कर सकते हैं जिसमें आपको यह same product 500 to 600 के बीच में मिल जाएगा तो अगर आपको आज की unboxing वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like, share और मेरे channel को subscribe करना ना भूले Thank you for watching